मैं बनाऊँगी Dosa style में Chawal Ki roti. पहले मैंने यहाँ पर एक कटोरी चावल लिए हैं और आधी कटोरी उड़द की दाल ली हुई है। इनको पाँच छः घंटे पहले मैंने भिगो दिया था, जो कि ये हमारे अच्छी तरह से फूल जाए। इसके बाद मैंने इसका पानी निकाल कर छन्नी से छान के इसको और मिक्सी में डाल दिया है। अब मैंने इसमें इतना पानी डाला है जो कि चावल हमारे ऊपर तक भीग जाए। अब मैं इसको पीस लूँगी। इसको इतना महीन पीसना है और इसको ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं पीसना है और ज़्यादा पतला भी नहीं पीसना है। यहाँ पे ये देखो मेरा पिस चुका है। अब चम्मच से इस तरह करके मैं दिखा रही हूँ, इतना ऐसे आपको इतना पतला रखना है। इस तरह से चम्मच चम्मच पे ये चिपका रहा है। अब मैं यहाँ पर तवे पे घी लगा रही हूँ। तवा ज़्यादा गर्म नहीं करना है, हल्का ही गर्म करके मैं इस पर घी लगा लूँगी पहले। इसके बाद मैंने जो चावल का घोल तैयार किया हो तो वो डालूँगी इसके ऊपर। अब मैं यहाँ पर इस तरह से इसको डाल लूँगी। अभी यहाँ पर गैस लो फ्लेम पे ही रखूँगी, गैस ज़्यादा तेज़ नहीं यहाँ पर करूँगी। धीमे धीमे पहले गैस पे ही इसको डालूँगी। ज़्यादा अगर आप तेज़ में से डालोगे इसको तो एकदम चावल हमारे ये जो बनाया बैटर है वो डालते ही फट जाएगा। अब इसको मैं इस तरह से पलट लूँगी। अब यहाँ पर मैं गैस मीडियम कर दूँगी। गैस मीडियम करके और इसको धीरे धीरे करके इस तरह से सेक लूँगी। ज़्यादा मोटा भी नहीं इसको रखना, इसको पतला ही सेकने में। जितना पतला आप इसको रखोगे उतनी ये खाने में अच्छी लगती है। चावल डोसा की तरह बिल्कुल लगती है। और यहाँ पर ये हमारी देखो बनकर तैयार हो गई है Chawal Ki roti. और ये आप लोगों को अच्छी लगी हो वीडियो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें।